हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम चित्रकला का पूरा हल देखेंगे। ये आपका सेट नंबर 830 EQ है। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि जितना भी प्रश्न आप सभी को कल कराए थे उसी में से आपके सभी 100% सभी सवाल आपके फंसे हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स यदि आप मेरी वीडियो देखते होंगे तो आपको देखे होंगे कि जितना भी प्रश्न कराए थे वही सब प्रश्न सेम टू सेम फंसे हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप मेरी वीडियो देखते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में यस लिखे लिख के जरूर भेजिएगा कि सभी सवाल फंसे थे कि नहीं फंसे थे। चलिए फ्रेंड्स, आपका समय बर्बाद न करते हुए सीधे आपको इसका हल बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे चित्रकला आपको पता है कि पूर्णांक सत्तर नंबर का था और तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिला था। चलिए प्रश्न देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे खंड का है, ठीक है, ये आपको निर्देश पता है कि बीस बहुविकल्पीय प्रश्न करना था, ये सब पता है आपको। चलिए आपको सीधे आलेखन कला के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं। देखिए यहाँ पे आलेखन कला है जिसमें पहला प्रश्न पूछा था कि निम्न में से प्राथमिक रंग कौन सा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए आपको कई बार प्रश्न, कम से कम दो तीन बार ये प्रश्न करवाए थे, ठीक है। तो इसमें इसका सही जवाब प्राथमिक रंग में कौन सा होगा, पीला होगा, ठीक है। इसके अलावा आपको बताया थे कि लाल, पीला और नीला होता है, जिसमें से ऑप्शन इसमें कौन सा है, पीला है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दूसरा नंबर का सवाल है कि ओस्टवाल्ड कलर में कितने रंग होते हैं। आपको कई बार बताया था कितने कलर होते हैं, आठ कलर होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या था आपका, आठ, ठीक है। आपका अगला सवाल था कि बारीक लाइन बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं, यह भी प्रश्न बताए थे आपको। तो इसका कौन सा होगा, डी होगा, ठीक है। बारीक यदि आपको बनाना है तो कौन सा जीरो नंबर का ब्रश का प्रयोग आपको करना पड़ेगा। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा डी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, कौन सा गर्म रंग, आपको कई बार ये प्रश्न आपको बताए थे, लिख लिख के बताए थे फ्रेंड्स कि ये प्रश्न पूछेगा, ठीक है, कि कौन सा गर्म रंग, ऑप्शन था नीला, पीला, लाल और हरा। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें से कौन सा बताए थे आपको, लाल, ठीक है। तो जो फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखे होंगे वो पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट प्रश्न करके आए होंगे फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको ये बताया था कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, ऑप्शन था पाँच, चार, नौ, सात। इंद्रधनुष वाला प्रश्न कितने बार आपको करवाए थे, कम से कम चार से पाँच बार करवाए थे फ्रेंड्स। इसमें कितने होते हैं, सात रंग होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने छठवां नंबर का सवाल है कि किस नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखाएं गहरी होती है। आपको कई बार लिख के बताए थे, वन बी, टू बी ऐसे करके बताया था ना। तो इसमें से कौन सा इसका सही जवाब होगा, तो इसमें होगा इसका सही जवाब टू बी होगा। तो किस पेंसिल से रेखाएं गहरी बनती है फ्रेंड्स, टू बी सी, ठीक है। ये बताए थे सेम टू सेम यही प्रश्न बताए थे आपको। आपका अगला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है। फ्रेंड्स आपको बताया था कि द्वितीय रंग तीन होता है, उसका नाम भी आपको बताया था ना कि कौन कौन सा होता है। देखिए आपका जो लाल होता है किसमें आता है, लाल जो होता है आपके प्राथमिक रंग में आता है, पीला प्राथमिक रंग में आता है, जबकि आपको नारंगी बताए थे और हरा बताए थे, लिख के बताए थे आपको फ्रेंड्स। अभी रात को ही ये आपको वीडियो कम से कम सात आठ बजे करीब डाले थे, तो आपको बताया थे कि नारंगी और हरा क्या होता है, आपके द्वितीय रंग होते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि लाल में सफ़ेद मिलाने से कौन सा रंग बनता है। देखिए जब लाल में सफ़ेद रंग मिलाया जाता है तो आपको कौन सा रंग बनता है फ्रेंड्स? तो गुलाबी रंग बनता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब आपको क्या होगा? बी होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है कि बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है। ठीक है, तो इसमें इस प्रश्न देखिए जल रंग, तैल रंग, पेस्टल या टेम्पर, तो इसका सही जवाब क्या था आपका? तैल रंग था। ठीक है, आपका अगला सवाल है दसवां नंबर का कि हरा, नारंगी और बैंगनी निम्न निम्नांकित रंग में वर्गीकृत कहाँ पे होता है। जैसे ये प्राथमिक रंग है, द्वितीय है, ठंडे हैं या तटस्थ है। तो फ्रेंड्स आपको बताए थे, कई बार लिख के बताए थे हरा और नारंगी, कई बार लिखे थे फ्रेंड्स ने कि हरा नारंगी कौन सा होता है, द्वितीय रंग होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? बी होगा। ठीक है, ग्यारहवां नंबर का सवाल है आकृतियों की पुनरावृत्ति करने के लिए किस पेपर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन है साधारण पेपर, chart paper, tracing paper या कार्ट्रिज पेपर। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब था आपका ट्रेसिंग पेपर। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है क्या सरल रेखा लयात्मक होती है। ऑप्शन है हाँ या नहीं। तो फ्रेंड्स जो सरल रेखा होती है एक लयात्मक रेखा होती है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? ए होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि लाल और नीला रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स जब लाल में हम नीला रंग मिलाते हैं तो आपको कौन सा रंग बनता है, ये प्रश्न आपको कई बार करवाए थे। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा बैगनी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है। तो फ्रेंड्स जब हरा रंग है नेत्रों पर ठंडा प्रभाव डालता है, तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब ए है। इस प्रश्न को आपको कई बार करवाए थे। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है पंद्रह नंबर का, सूर्य की रश्मियों में कितने रंग पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा जो सूर्य होता है उसमें कितने रंग पाए जाते हैं, तो सात। इसका सही जवाब आपका सी है। आपका अगला नंबर का सवाल है सोलहवां नंबर का कि रंग माध्यम में सबसे अधिक पारदर्शी रंग कौन सा होता है। तो फ्रेंड्स आपको बताए थे कि कौन सा होता है, आयल। ठीक है, आयल कलर होता है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है काले का विरोधी रंग कौन सा है। काले का जो विरोधी रंग होता है फ्रेंड्स कौन सा है, तो काले का विरोधी रंग सफ़ेद होता है। तो इसका सही जवाब होगा डी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है अठारहवां नंबर का कि लाल और पीला रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है। तो जब लाल में हम पीला रंग मिलाते हैं तो नारंगी बनता है। ये भी सवाल आपको कई बार कराए थे। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने उन्नीसवां नंबर का सवाल है कि लाल और हरा रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है। तो जब लाल में हम हरा रंग मिलाते हैं तो आपका पीला रंग बनता है। इसका सही जवाब बी होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि तटस्थ रंग कितने होते हैं। तो फ्रेंड्स जो तटस्थ रंग होते हैं आपको बताए थे कि दो होते हैं, कौन सा, सफ़ेद और काला। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, आलेखन से संबंधित जितने भी प्रश्न थे वो करा चुके हैं। आप देखेंगे प्राविधिक कला से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं, यहाँ पे इसका पहला है कि पहला सवाल आपको यही कराए थे, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है। आपको कई बार ये सवाल बताए थे। तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण साठ अंश का होता है। दूसरा है कि संपूर्ण कोण कितना होता है, तो आपको संपूर्ण, संपूरक और कोटिपूरक कोण कई बार बताए थे। तो संपूर्ण कोण कितने अंश का होता है, तीन सौ साठ अंश का होता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ये भी आपको बताए थे। तो एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर होते हैं। आपके सामने चौथा नंबर का सवाल है, वृत्त का आकार होता है, ये भी आपको कई बार प्रश्न कराए थे। तो वृत्त का आकार कैसा होता है, तो आपके ये रिंग के आकार का गोला इस तरह होता है ना, तो ये होता है वृत्त, ठीक है। इसका सही जवाब आपका ए होगा। आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा सबसे अधिक काली होती है, तो आपको ये बताया था ना, बी मतलब ब्लैक, तो इसका कौन सा होगा, ए वाला होगा ना, कि सबसे अधिक काली किससे बनती है, आपका टू बी से बनती है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि समकोण कितने अंश का होता है, ये भी प्रश्न आपको करा, कराए थे कि समकोण कितने अंश का होता है, तो नब्बे अंश का जो होता है समकोण होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि रेखा किसे कहते हैं, ये भी आपको प्रश्न कराए थे कि रेखा किसे कहते हैं, तो दो बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, रेखा कहते हैं, तो इसका सही जवाब आपका ए होगा। आपके सामने आठवां नंबर का सवाल है कि वर्ग किसे कहते हैं, तो वर्ग बताया था ना कि जिसका प्रत्येक कोण नब्बे अंश का होता है और चारों भुजाएं जिसकी बराबर होती है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, आपका ए होगा, ठीक है। ये बताए थे कि वर्ग किसे कहते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में से कौन सा आकार त्रिभुजाकार है, यानी तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, त्रिभुज। ये कराए थे सवाल ना, यदि आप देखे होंगे वीडियो तो उसमें ये सब सवाल कराए हैं आपको। दसवां नंबर का है कि 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं, यह भी आपको चित्र बना के इस तरह बताए थे कि 180 अंश के कोण के क्या कहते हैं, सरल कोण कहते हैं, तो इसका सही जवाब ए होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है, तो कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है, तो आपको बताए थे one H, two H, three H, ठीक है। जितने इसके आगे बढ़ते चले जाएंगे वन एच और टू एच इस तरह करके नाइन एच तक बताए थे, इधर जितना बढ़ते चले जाते थे तो आपकी रेखाएं हल्की बनती चली जाती थी। देखिए वन एच है या टू एच है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका सी वाला टू एच होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक डेसीमीटर में, एकदम यही सवाल कराए थे आपको कि एक डेसीमीटर में कितनी सेंटीमीटर होती है, तो दस सेंटीमीटर होती है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देख लेते हैं। अगला नंबर का सवाल है तेरहवां नंबर का कि आयत का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, तो फ्रेंड्स आयत का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, तो इसका सही जवाब होगा डी, नब्बे अंश का होता है, ठीक है। आपका अगला सवाल है कि वर्ग के प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, यह सवाल आपको कराए थे कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, नब्बे अंश का, ठीक है।
आपका अगला सवाल है पंद्रहवां नंबर का कि निम्न में से कौन सा आकार आयताकार है। ये एकदम सेम टू सेम यही सवाल था और यही ऑप्शन था। ठीक है फ्रेंड्स, इसका सही जवाब क्या था आपका? सी वाला। ये आयत का जिसमें लंबाई चौड़ाई होता है वो आयताकार कहलाता है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में से कौन सा युग्म संपूरक होता है। तो जिस इसमें जोड़ लीजिए दोनों कोणों का, जिसका कोण आपका एक सौ नब्बे अंश होगा वही आपका क्या होगा, संपूरक होगा। तो देखिए छत्तीस नौ नब्बे अंश हो रहा है ना, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? सी होगा। आपके सामने सत्रहवां नंबर का सवाल है कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं। तो यही सवाल आपको कराए थे कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, दस डेसीमीटर होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी होगा। आपके सामने अठारहवां नंबर का सवाल है, यदि एक अर्धवृत्त में एक कोण नब्बे अंश का है तो दूसरा कोण कितने डिग्री का होगा। देखिए फ्रेंड्स, ये था आपका, ये अर्धवृत्त बन रहा है ना, ये बताए थे आपको एक सौ अस्सी अंश होता है, तो इसमें से एक कोण नब्बे दिया तो दूसरा कोण कितना होगा, नब्बे ही होगा, तभी तो नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी अंश होगा। तो ये इसका सही जवाब आपका होगा बी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यदि एक वृत्त में एक कोण 120 अंश है तो दूसरा कोण कितने अंश का हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, जब एक वृत्त बनता है तो उसमें एक वृत्त में तो कितने अंश का कोण बनेगा, 360। एक कोण दिया है कि जब 120 होगा तो दूसरा कितना हो सकता है, तो 360 में से 120 घटाएंगे तो आपका आएगा डी वाला 240 अंश होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देख लेते हैं। बीसवां नंबर का सवाल है, अगर 60 अंश के कोण में एक कोण 30 अंश का है तो दूसरा कोण क्या होगा। देखिए 60 अंश का कोण, उसमें से एक कोण 30 अंश दिया है तो दूसरा कोण कितना हो सकता है। तो ये बताइए 30 में हम कितना जोड़ेंगे 60 अंश होगा, तो 30 में 30 जोड़ेंगे तभी 60 अंश होगा। तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा, सी होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न जो था आपको बता दिए, आप अपना आंसर मिला लीजिए, आपके पास ये पेपर होगा, आपको ये पता होगा सब। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।